Hello everyone, this is Neel from Stock Satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, कल मार्केट कैसा जा सकता है, इसके पीछे क्या लॉजिक है एंड कल इंट्राडे के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। सबसे पहले bank nifty देख लेते हैं डेली टाइम फ्रेम में। bank nifty में सेवेंटी एट्टी पॉइंट्स के आसपास गैप डाउन खुला, अच्छा खासा एक सेल ऑफ दिखाया था मार्केट ने। Thirty eight thousand nine forty one का लो लगाने के बाद थोड़ा बहुत रिकवरी थोड़ा बहुत मार्केट में दिखाया। कल से 236 पॉइंट नीचे आके फाइनल क्लोजिंग हमें thirty nine thousand three sixty one के आसपास मिला है। अभी अगर यहाँ से मार्केट फ्लैट खोल के आज का डे का हाई ब्रेक करता है तो प्रीवियस डे का हाई, देन उससे पहले ये सारा लेवल मार्केट टेस्ट करने के लिए जा सकते हैं, एक अच्छा मोमेंटम हमें मिल सकता है। एक काम करते हैं, अभी 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते हैं, एग्जैक्टली कल के लिए क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले आज मॉर्निंग आवर पे टेलीग्राम ग्रुप में मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ पे एक ट्रेड लाइन फॉलो अप हो रहा है। अगर मार्केट इस लेवल के पास आके मार्केट टाइम स्पेंड करता है, उसका इस लेवल को ब्रेक करता है, तो यहाँ से हम लोगों को एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है। तो नीचे ये जो ट्रेड लाइन तक मार्केट को मोमेंटम मिलेगा। फिर यहाँ तक प्राइस आया, हम लोगों का टारगेट हिट किया, फिर यहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक भी मिला जो प्राइस को thirty nine thousand four fifty के आसपास लेके गया था। फिर एक सेल ऑफ आया। देखिए क्या होता है ना, मॉर्निंग आवर पे अगर आप ट्रेडिंग छोड़ भी देते हो, अगर आप 12 बजे के बाद भी आते हो ट्रेड करने के लिए, तो आपको देखिए कंजिक्यूटिवली 3 दिन से मार्केट में अच्छा मोमेंटम मिल रहा है। यहाँ पे मार्केट में ये मोमेंट आपने मिस किया, 12 बजे के बाद आया, यहाँ से एक बाइंग मिला, सेम यहाँ पे आया मार्केट नीचे आया, फिर 12 बजे के बाद यहाँ से एक रिकवरी मिला। आज भी मार्केट नीचे गिरा, 12 बजे के बाद एक रिकवरी हुआ। तो तीन दिन तक, तीन दिन से कंजिक्यूटिवली सेम टाइप का प्राइस एक्शन मार्केट में बन रहा है। तो नेक्स्ट दिन अगर फिर से मार्केट गिरता है तो ये रिकवरी हम लोग फिर से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ये याद रखना। अभी एक काम करते हैं, कल के लिए एग्जैक्टली क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए मार्केट ने क्लोज किया thirty nine thousand three sixty के आसपास और अपर साइड में आज का डे का जो ओपनिंग प्राइस है और ये जो हाई है, ये हम लोगों के लिए एक छोटा सा रेजिस्टेंस है जो कि है 39,500 के लेवल। तो अगर मार्केट फ्लैट खुले, फ्लैट मतलब thirty nine thousand two hundred one fifty के ऊपर कहीं पे खुले और आज का जो ये हाई है इसी जोन पे कहीं पे खुलता है, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड करे, टाइम स्पेंड करने के बाद 39,520, ठीक है, 39,520 के लेवल अगर ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट 39,600 का रहेगा, देन 39,687 का रहेगा। ये दोनों टारगेट अपर साइड में रहेगा। फिर अपर साइड में 700 का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जहाँ पे यहाँ से मार्केट में एक छोटा सा यहाँ पे रेजिस्टेंस है जहाँ से मार्केट फॉल किया था, तो यहाँ से फिर से एक सेल ऑफ आ सकता है, तो यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट बुक कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखेंगे प्राइस एक्शन कैसे बिल्ड हो रहा है। अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद फिर ब्रेकआउट करता है, फिर यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है जो प्राइस को 800, 900, इवन 40,000 का लेवल को भी मार्केट टेस्ट करने के लिए जा सकता है। अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन खुल जाता है तो हम लोगों का प्लानिंग क्या रहेगा, अगर मार्केट forty thirty nine thousand two hundred से लेके 39,150, मैं ये डिलीट करता हूँ, 39,150 के नीचे या 200 के नीचे कहीं पे खुलता है और खुलने के बाद रिकवरी नहीं दिखाता, यहाँ पे सस्टेन कर जाता है, ट्रेड करने लगता है, तो हम लोग सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। अगर आप ध्यान से देखेंगे 2 दिन से हम लोग मार्केट में एक ही रेंज के अंदर ट्रेड कर रहे हैं। अपर साइड में thirty nine thousand seven hundred six hundred का रेजिस्टेंस है और नीचे 39,000 से लेके 38,900 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है।
दो दिन से मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है और कहीं ना कहीं डब्ल्यू पैटर्न बनाने का कोशिश कर रहा है, इसीलिए मैं थोड़ा बाइंग प्रेफर कर रहा हूँ। अगर मार्केट हम लोगों के रिस्पेक्टेड जोन पे कहीं पे खुलता है, अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है तो मैं वेट करूंगा यहाँ पे अगर मार्केट टाइम स्पेंड करे। उसके बाद 38,900 का लेवल मार्केट नीचे ब्रेक करता है तो नीचे की साइड में हम लोगों को एक फिर से सेलिंग दिख सकता है। और नीचे जो ये दो लेवल है, जो जो स्विंग है, ये मार्केट टेस्ट करने के लिए जा सकते हैं, जो कि रहेगा 38,800, then 38,700, 600, ये सारा लेवल, ठीक है। अगर मार्केट में अपवर्ड गैप कब खुल जाता है कहीं पे 39,600 के अबव कहीं पे खुल जाता है 600 700 के ऊपर, तो सबसे पहला हम लोग का कंडीशन ये रहेगा कि मार्केट Gap Up खुलने के बाद सस्टेन कर रहा है कि नहीं। अगर सस्टेन कर रहा है, कोई रेंज बना रहा है तो इस रेंज का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे ट्रेड कर सकता है। अगर सस्टेन ही नहीं कर रहा है, डायरेक्टली सेल ऑफ आ रहा है, तो हम लोग वेट करेंगे फिर से रेंज पर आ जाएगा तो वोलेटिलिटी रहेगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि आज का जो प्रीवियस जो हम लोगों का जो क्लोजिंग है या आज का हाई है कहीं ना कहीं सपोर्ट की तरह ट्रेड कर रहा है कि नहीं, यहाँ पे आके प्राइस एक्शन कैसा बन रहा है, उसके बाद इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी निफ्टी देख लेते हैं डेली टाइम फ्रेम में। निफ्टी में अराउंड फोर्टी पॉइंट्स के आसपास गैप डाउन खुला, फिर अच्छा खासा एक सेल ऑफ देखने के लिए मिला, मार्केट ने एक नया लो लगा, फिर यहाँ से मार्केट रिकवर करके फाइनल क्लोजिंग 16,988 का दिया है। कल से 111 पॉइंट नीचे आके हम लोग ट्रेड कर रहे हैं। अगर हम लोग प्राइस पैटर्न को ध्यान से देखें, प्रीवियस सपोर्ट हम लोग के लिए यहाँ पे था, मार्केट इसको ब्रेक किया, कहीं ना कहीं एक डब्लू पैटर्न बनने का मार्केट कोशिश कर रहा है, इसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दिया है। नेक्स्ट डे अगर आज का डे का हाई के ऊपर क्लोज दे देता है तो इस स्विंग के ऊपर निकलते ही हम लोगों को एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है आने वाले टाइम में। मार्केट फिर से अगर इसके ऊपर निकलता है तो मार्केट फिर से seventeen thousand two fifty three hundred के लेवल को टेस्ट करने के लिए जा सकता है। लेकिन ये पैटर्न फेल भी हो सकता है, अगर फिर से इस लेवल के नीचे मार्केट ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर से एक पैनिक सेलिंग ट्रिगर हो सकता है जो मार्केट को नीचे की साइड में लेके जा सकता है। तो दोनों केसेस में हमें एक मोमेंटम मिल सकता है आने वाले टाइम में। फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम में चलते हैं, एक्जैक्टली कल के लिए क्या प्लान रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले जैसा मैंने bank nifty में डिस्कस किया, मार्केट में आपको ट्रेड मिलेगा लेकिन उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। थोड़ा बात कर लेते हैं आज कैसा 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 ट्रेड था। यहाँ पे मॉर्निंग में यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड लाइन था, मार्केट फ्लैट मतलब गैप डाउन खुलते ही यहाँ पे ब्रेक किया। अगर आपको ये ट्रेड प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेटेड लगता है, आपको रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपको अलाउ नहीं कर रहा है, तो that means this trade is not meant for you. आपको सिंपली वेट करना है आपके ट्रेड के लिए। मार्केट देखिए ब्रेकडाउन किया, प्रीवियस लो यहाँ पे था तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, मार्केट यहाँ पर सॉरी सपोर्ट था, मार्केट ने ब्रेकडाउन किया, now that support become resistance, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, सेल ऑफ हुआ। ये था आपके लिए बेस्ट ट्रेड। इतना छोटा स्टॉप लॉस था, उसके अगेंस्ट में कितना बड़ा आपको रिवॉर्ड मिला। अगर आपने इसको भी मिस किया, देखिए प्रीवियस डे लो यहाँ पे था, मार्केट इसी लेवल के आस आके टाइम स्पेंड कर रहा है, एक डब्लू पैटर्न भी आपको क्लियर कट दिख रहा है, इसका ब्रेकआउट हुआ, आपने यहाँ पे कॉल बाय किया, यहाँ पे अच्छा एंट्री बना। तो देखिए यहाँ पे दोनों केसेस में आपका एंट्री बन चुका है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है, हम लोग मॉर्निंग पे ही वोलेटिलिटी के कारण अपना स्टॉप लॉस दे बैठते हैं, उसके बाद जो अच्छे अच्छे एंट्रीज हम लोग के सामने हो, होना स्टार्ट हो जाता है, और लेकिन हम लोग एंट्री नहीं ले पाते क्योंकि हम लोग का रिस्क पर डे ओवर हो चुका है। इसलिए मैं बताता हूँ, अपने ट्रेड के लिए वेट कीजिए, आपको ट्रेड मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। Patience is the key for traders, at least for intraday traders, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं कि कल के लिए एग्जैक्टली क्या प्लान रहेगा। देखिए प्रीवियस लो के ऊपर हम लोग अभी ट्रेड कर रहे हैं और यहाँ पे हम लोग के लिए एक रेजिस्टेंस भी था जिसके ऊपर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है। तो हम लोगों के लिए बेस्ट सेलिंग क्या, बेस्ट अपॉर्चुनिटी क्या होगा, अगर मार्केट 17,950 के ऊपर कहीं पे खुले, ठीक है। ये हम लोगों के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसके ऊपर मार्केट कहीं पे खुले और आज का डे का जो हाई है या ओपन भी है इस पर्टिकुलर जोन पे मार्केट खुले, टाइम स्पेंड करे, उसके बाद सेवनटीन थाउजेंड हाँ सॉरी हाँ सेवनटीन थाउजेंड सिक्सटी का लेवल या सिक्सटी फाइव का लेवल, सॉरी 17,065 का लेवल मार्केट ब्रेकआउट करता है तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा क्वांटिटी बाई कर सकते हैं। टारगेट हम लोग का 17,115 के आसपास रहेगा, 115 से लेके 17,120 के आसपास रहेगा। ये दोनों टारगेट अपर साइड में रहेगा। अगर इसके ऊपर निकलता है फिर 17,170 से लेके 17,180 का लेवल मार्केट अपर साइड में दिखा सकता है, फिर 200 का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर मार्केट गैप डाउन खुल जाता है तो प्लान ऑफ एक्शन क्या रहेगा, फ्लैट खुलता है तो हम लोग बाइंग साइड में ही प्लान करेंगे। अगर गैप डाउन खुल जाता है 16,950 के नीचे कहीं पे खुलता है तो मैं सिंपली यहाँ पे सेलिंग भी नहीं करूंगा, बाइंग भी नहीं करूंगा, क्योंकि तब यहाँ पे नीचे हम लोगों के लिए है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और ऊपर में हम लोगों के लिए रेजिस्टेंस, आज का ये सारा लेवल हम लोगों के लिए रेजिस्टेंस है। तो मैं देखूंगा अगर मार्केट गैप डाउन खुल के फिर यहाँ पे सेलिंग आता है, इस लेवल से कोई प्राइस एक्शन बन रहा है, डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, हैमर कैंडल बन रहा है, तो थोड़ा मैं बाइंग प्रेफर करूंगा क्योंकि यहाँ से पहले भी सपोर्ट ले चुका है। अगर यहाँ पे मार्केट टाइम बिताने लगता है, जैसे यहाँ पे टाइम स्पेंड किया, उसके बाद अगर इस रेंज का ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट होता है तब यहाँ पे आपको एक अच्छा एंट्री मिल सकता है। अगर ब्रेकआउट होता है हम लोग बाई करेंगे, अगर ब्रेकडाउन होता है तो फिर से पैनिक सेलिंग ट्रिगर हो सकता है जो मार्केट को नीचे की साइड में लोअर लेवल तक लेके जा सकता है और फिर से 16,800, 16,760 ये सारा लेवल मार्केट नीचे की साइड में दिखा सकता है। अगर मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप हो गया, मतलब 17,100 के ऊपर कहीं पे खुल रहा है या 17,150 100 के ऊपर बहुत बड़ा गैप अप कहीं पे खुल रहा है, तो सिंपली मैं अवॉइड करना पसंद करूंगा कि यहाँ पे कोई अगर गैप अप खुलने के बाद सस्टेन कर जाता है, कोई रेंज बनाता है, रेंज का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन में ट्रेड मिलेगा। अगर गैप अप खुलते ही हमें कोई शूटिंग स्टार मिल गया तो मैं बहुत ज़्यादा सेलिंग के लिए इंटरेस्टेड नहीं हूँ क्योंकि नीचे उतना स्पेस नहीं है। लेकिन हाँ, अगर बहुत कम क्वांटिटी से आप ट्रेड करना चाहो तो आप थोड़ा बहुत ट्रेड कर सकते हो। प्रीवियस डे का हाई या क्लोजिंग के आसपास आप लोगों का टारगेट होना चाहिए। फिर यहाँ पे आके प्राइस एक्शन कैसे बन रहा है उस हिसाब से मैं बाइंग प्रेफर करूंगा, ठीक है। चलिए अभी कल के इंटरडे सेशन के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है HCL Tech. Daily time frame में एक इनसाइड कैंडल फॉर्म हुआ है। अगर फ्लैट खोल के 1085 का आज का डे का लो ब्रेक करता है हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। 1077 तक का इनिशियल टारगेट रहेगा नीचे की साइड में। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए भारती एयरटेल। मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन होने के बाद यहाँ पे कहीं ना कहीं एक डब्ल्यू पैटर्न मारने का कोशिश हुआ है। अगर मार्केट फ्लैट खोल के आज का डे का हाई ब्रेक करता है 759.50 का हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 764.50 या 766 का 65 का अपर साइड में टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोगों के लिए जी एंटरटेनमेंट। एक ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट अपर साइड में होल्ड कर रहा है, आज फिर से इसी लेवल के आसपास क्लोज किया है। अगर फ्लैट खुलने के बाद आज का डे का हाई या प्रीवियस डे का हाई हम लोग ब्रेक करते हैं 209 का लेवल हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 2010, 2011 का फर्स्ट टारगेट, देन 2012.50 या 2013 का अपर साइड में थर्ड टारगेट रहेगा। लास्ट स्टॉक है हम लोग के लिए एक्सिस बैंक। आज मार्केट इसी लेवल के आसपास फाइनली फिर से क्लोज किया है। कल के लेवल के आसपास अगर फ्लैट खोल के आज का या कल का हाई ब्रेक करता है जो कि है 841.50 या 842 का लेवल ब्रेक करता है, हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 845, 46 का फर्स्ट टारगेट, देन 849 से लेकर 50 का सेकंड टारगेट रहेगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।